नमस्कर दोस्तों स्वागा थे आपका फार्मारोक्स के यूटूब एजिक इसने चनल में तो आज की जो मॉडन लाइफस्टाइल है उसके अंदर हर कोई चाहता है कि उनके हैर जो है वो काफी अच्छे रहें वो जो है अलग-अलग हैरस्टाइल बना सके कि चाहे वो मेल है या फिमेल है वो चाहते है कि उनके बाल जो है वो काफी अट्रेक्टिव दिखे और वो अलग-अलग तरह की हैरस्टाइल जो है वो बना सके कि जिसके करना आप अच्छे से हैरस्टाइल नहीं बना सकते और अलग-अलग प्राब्लेम्स क्रियेट होते है जैसे कि यहां पर हम सबसे पहला प्राब्लेम्स देखे तो आपके जो बाल है वो बहुत ज्यादा ज़े वो जड़ने लगते है फिर बाल जब आप दोते हैं मलब कि हैर वास करते तक वो जो बाल है वो जड़ने लगते है वो तूटने देखन जो रहा है और बालों में रुखापन देखने को मिल रहा है और वह डेमेज हों रहा है है तो यह सब्ग प्राप्लेम के समस्या हो सकती है तो चलिए तो चलिए सिकते हैं डिटल प्रॉपिक है वह डीटेल में कवर करेंगे हम आज के वीडियो लेक्ट्र में और जानेंगे कि हैरफॉल क्या है और कैसे हम उसको सौल कर सकते हैं तो जो हैरलोस हो जाता है मैंनलकि कंप्लेटलि बाल जड़ जाते कि जिसको हम ऎलोपेस्या कहते हैं तो वो medical condition हो जाती है अलोपेसिया और वो काफी सारे reasons से होती है बर जब वो सुरुवत के stages के अंदर होती है तो उसको hair fall कहा जाता है कि जो बाल अभी तक सिर्फ और सिर्फ जड रहे है तो वो problem को हम solve कर सकते हैं तो जो hair loss होता है या फिर hair fall होता है कि जिसको बाल जड़ना कहते हैं फिर बाल जो आपके जड़ने लगते हैं completely जो उसका root होते हैं वैसे ही निकरने लगे है और आपके बाहर जो कमजर होकर तुटने लगे है तो यह जो symptom है वह problem के अंदर develop होते हैं तो यह आप इमें वीडिय है decision treatment उसको आप जरूर से order कर सकते हैं तो यह जो book है उसको order करने के लिए आप आमें दिये गए नंबर पर WhatsApp कर सकते हैं तो topic भी वापस आते हैं और समझते हैं कि जो hair fall हो रहा है कि बाल आपके जड़ रहे है उसके reason क्या हो सकते है कौन से से अलगला कारण है कि जिसके करन यह problem हो सकती है तो सबसे पहले एक genetic factor रहता है और एक family history भी यहापे जो हो involved होती है फिर next हम देखे तो जो stress है आपके life के अंदर तो stress के करन भी यह problem जो है वो develop हो सकती कि आपको काफी जड़ा stress है आप anxiety फिल कर रहे है तो भी यह problem आपके life में हो सकती है फिर अगर किसी का hormonal changes होता है जैसे कि specially महिलाओ के अंदर जैसे PCOD का problem होता है उनको या फिर polycystic ovarian cyst का problem होता है तो भी यह symptom develop हो सक होता है तो PCOS में होता है thyroid की जो बीमारी है उसमें भी hair Paul का जो problem होता है कि चाहें वो hyperthyroidism है या फिर hypothyroidism फिर आप यहाँ पे देखें जो air pollution है कि जो atmosphere में भी जो pollution रहता है काफी जड़ा तो उसके करन भी यह problem और यह जो समस्या है वो हो सकती है फिर आप hard water से नहाते हैं मे मात्रा काफी जड़ा कम है total dissolved salt होते हैं वो काफी मात्रा में मलब के hard water है तो hard water से नहाने से भी hair fall के समस्या हो सकती है फिर जो अंदर से जो problem होता है कि जो बाहर से तो बाल आपके कमजुर है पर अंदर से क्यों कमजुर आ रहे है तो उसका reason होता है nutritional deficiency कि जो बालों के लिए जैनोरी जो nutrition होता है वो आपको सही से नहीं मिल रहा है तो भी यह problem हो सकता है जैसे कि riboflavin, vitamin आपको सही से नहीं मिल रहा है, biotin है, fallet है, beat well है यह सभी vitamins की deficiency है तो भी हो सकता है फिर आपने hairstyle करवा ही है या फिर ऐसे treatments करवा है excessive महला कि अगर कोई limit में करवाता है तो कोई problem नहीं है बट excessive आपकी hair treatments हो रही है जैसे कि आप hairstyle के लिए अलग-अलग treatments करवाते हैं, उनको color करवाते हैं तो भी यह problem हो सकती है फिर कुछ ऐसी medical condition से जिसके कारण भी यह problem हो सकते हैं आप लंबे समय तक बीमार रहते हैं तो वो बीमारी के कारण भी आगे जाके hair fall की समस्या होती है फिर कुछ दवाईया जो यहाँ पे आप listed है वो देख सकते हैं तो अगर यह दवाईया आपने लंबे समय से use की है तो उनकी एक side effect रहती है hair fall तो यह भी हो सकता है तो ध्यान रखे कि यह दवाईयों को लेना limit कर दे या फिर आप उसका दूसरा alternative use कर सकते हैं तो यह यह जो सभी दवाईया है उनकी side effects से यह problem होती है जो यह वीडियो को pause करके आप देख सकते हैं उनका list फिर जो cancer की chemotherapy के दौरान hair fall और hair loss का problem होता है मलगी completely बाल जड़ जाते तो यह भी एक reason है फिर radiation कि किसी बिदारा के radiation आपके hair पे बार-बार बार बढ़ बढ़ रहा है तो भी hair fall हो सकता है फिर आप आपकी बालों की अच्छे se care नहीं करतें आप regularly hair को अच्छे se wash नहीं करतें नहीं उनको बाहर या अंदर से अच्छे से care कर रहे हैं मनलब कि अंदर से care करना मनलब कि आप अच्छी diet ले रहे है properly और जब आप wash भी करते हैं तो भी उनको सही से care करना चाहिए कि जो proper यहाँ पर जो steps देख रहे हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 में तो उस तरह से proper care करनी चाहिए अब बात करते हैं reasons diagnosis मलब कि कैसे यह problem का हम निदान कर सकते हैं तो यहाँ पर हम देखिए तो सबसे पहले patient की medical history चेक करना जरूरी है उसके बाद physical examination कि उसको अच्छे से check करें कि समझ से क्या है questionaries भी पूछ सकते हैं उसको medical history counseling के दौरान आपको अलग-अलग सवाल पुछना यहाँ पर जरूरी बनता है कि जिससे exact reason पता लगा सकेंगे आप फिर कोई बीमारी है या नहीं या फिर अंदरू नहीं कोई problem है तो उसके लिए blood test करना जरूरी है फिर बाल कितने मजबूत है उसलिए hair pull test आता है कि जब बाल होते उसको खीच के उनका test किया जदा है तो जो train staff होता है वो ही यह test जो फर्वों करता है जो scalp का जो अंदर का जो हमारा बाग होता है वहाँ पे biopsy की जाती है वहाँ साथ sample लेके उसको जो जो चेक किया जाता है यह भी एक train staff के दरह की जदी है फिर जो हमारे hair होते है बाल होते है उनको microscope के नीचे चेक किया ज़ता है बालों की quality को चेक किया करने के लिए और फिर उनके according to कि जो reason पता लगता है वो reason के according to प्रॉपर treatment दी जाती है कि जिससे hair fall का problem जो होता है तो जो सरुवात के stage में hair fall होता है वो treatable होता है पर जो उसके stage काफी ज़्यादा बढ़ जाता है आगे जाके तो hair loss हो जाता है completely फिर नए बाल उगाना काफी ज़्यादा difficult हो जाता है पहले तो proper hair के care करने चाहिए कि याप जो step से उस एकरडिंटो अच्छे से hair करें के बालों को wash भी करें shampoo कर सकते है conditioner कर सकते है और कौन से product अच्छे है वो भी हम video में आगे discuss कर देगे फिर एक reason है stress कि आप सब कुछ सही है पर life में stress आपका काफी ज़्यादा है तो stress पूर life के current भी hair fall का problem हो सकते है तो stress को कैसे दूर कर सकते है तो आप अच्छे से yoga, meditation वगेरा जो हो कर सकते हैं फिर hair protein के लिए अलग-अलग serums आता है मलग कि बाल जो कमज़र हो जाता है तो उनको एक protein की जरूरत होती है तो वो protein आपको जो protein serums होते है कि मलग कि कोई oil use नहीं करता पर oil के replacement में आप serum भी use कर सकते है जैसे कि आप यहाँ पे product देख रहे है वो use की जा सकती है फिर hair scalp serum ममार्थ का भी आता है hair mask वगेरा के जो अलग अलग प्रॉडक्ट आते है कि जो अलग अलग जो branded companies है वो hair mask बनाते तो इसमें से कोई भी आप use कर सकते है फिर hair oils use करने चाहिए जैसे कि इंदू लेखा है सेसा करके कि जिससे regular आप oil massage करते हो तो भी बालों को जो nutritions मिलता है और अंदर से जो है उनको मजबूती दिने में ये help करता है तो यहाँ पर हम hair oil के अलग-अलग options दिख रहे हैं वो use किये जा सकते है अब बात करते हैं दवाईों के कि जिसके अंदर एक regain करके solution आता है 5% के strength में कि जिसके अंदर जो medicine रहती है हुआ रहते हैं minoxidial का एक topical solution रहता है तो वो specially जो scalp पर reason है या फिर जहां से hair fall हो रहा है वहाँ पर ये जो है वो apply करना होता है तो यहाँ पर पीछे उसके proper instruction दी होई होती है तो उसके according to ये जो है वो आपके बालों में apply करना तो जैसे daily use of regain solution for four or more months may be required to see the result आपको लंबे समय तक minimum चार मैने तो use करना है पड़ेगा तब उसका proper result मिलता है तो फिर से मैं आपको reminder देना चाहूंगा कि जो हमारी book है उसको आप जरूर से order कर सकते हैं ये book को order करने के लिए आप हमें दिये गए नमबर पे whatsapp कर सकते हैं तो आगे जमझते हैं जो medicines की जो अलग-अलग options है कि जिसके इंदर new hair for you 5% solution minoxidil का वो भी use किया जा सकता है फिर finasteride के जो tablets आते हैं 1 mg की strength में ये available होते हैं जिसका marketed formulation नम finax देख रहे हैं इसका डूस रहता है 1 mg दिन में एक ही बार तो ये tablet भी prescribe किये जाते हैं hair fall के problem है फिर homeopathy में हम देखे तो sbl के scalpton करके जो tablet आते हैं वो भी आपको बालों को मजबूती देने में मदद करते फिर care a glow eva करके जो tablet की nutritions देते एक type का nutraceutical की जिसके अंदर बूरा जोल है multi vitamin mineral है iron है green tea का extract है grab seed का extract है तो ये जो सबी nutrition से वो आपको help करते हैं बालों को अंदर से मजबूती देने के लिए कि जैसे अंदर से ये आपकी समस्या solve होती है फिर care a glow man के भी tablet आते हैं कि अगर बुरुसों के अंदर ये problem है हिमालिया का hair zone करके solution आते हैं कि जो आप spray कर सकते हैं आपके hair के reason में पिर anti hair loss creams भी आते हैं हिमालिया के अंदर वो भी use की जा सकती है और उसके अलग-अलग versions available है तो जो भी आपको suit करती है वो patient और जो problem जिसको ओ रही है वो use कर सकता है पिर multi vitamins के tablet भी लिए जा सकते हैं या जैसे कि supradean daily करके जो multi vitamin है एक tablet per day के सबसे zincuit भी यहाँ पे useful साबित होती है तो अगर आपको मेरा यह वाला वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे click करके यह वीडियो भी देख सकते हैं और बाजो में जो circle दिया है वो circle के उपर click करके आप मेरी channel को subscribe कर सकते हैं so good luck and all the best और जो भी valuable suggestion है वो मुझे नीचे comment box के अंदर जरूर से बताएं good luck and all the best